मेरा नाक हमेशा बंद रहता है, क्या मेरी नाक की हड्डी टेढ़ी है? नाक की हड्डी टेढ़ी होने के क्या क्या सिम्टम्स हो सकते हैं? क्या इसके लिए सर्जरी की ज़रूरत होती है? और होम्योपैथी किस तरह आपको जो DNS के केस है इसमें मदद कर सकती है? अगर आपके ये सब सवाल हैं तो आज मैं इन सवालों का आपको आंसर दूंगा। दोस्तों दोस्तों DNS जिसे हम कॉमन भाषा में बोलते हैं कि नाक की हड्डी टेढ़ी हो गई है, क्यों ऐसा होता है इसको समझने के लिए आपको नाक को पहले समझना पड़ेगा। तो ये देखिए, हमारी जो नाक है इसमें दो नलियाँ होती है और इनके बीच में एक दीवार होती है, और ये जो दीवार है, ये जो हड्डी होती है, इसे हम नेज़ल सेप्टम कहते हैं। तो ये अगर थोड़ी सी टिल्ट हो जाए, थोड़ी सी टेढ़ी हो जाए, एक तरफ थोड़ी सी झुक जाए, तब इसको हम बोलते हैं deviated nasal septum. डेविएटेड यानी कि उसकी जो नॉर्मल जगह है उस जगह से थोड़ी वो परिवर्तित हो जाती है। अब ये होता क्यों है, इसके कारणों को जानते हैं। दोस्तों इसका जो सबसे पहला कारण है वह है कि जब हम भ्रूण अवस्था में होते हैं तो वहाँ पर विकास होते होते नाक की जो हड्डी है दोस्तों वहाँ पे कई बार वो टेढ़ी हो जाती है। तो डेवलपमेंट के वक्त नाक की हड्डी फिर टेढ़ी होना शुरू हो जाती है और बढ़ती रहती है। अगला एक, कभी कभार यदि आपको कोई चोट लग गई है, आपको कोई एक्सीडेंट हो गया है, नाक पे चोट लग गई है, तब भी आपकी नाक की हड्डी टेढ़ी हो सकती है। तो ये हो गया आपका दूसरा कारण। कभी अगर नेज़ल पॉलिप हो जाए, नाक के अंदर कुछ गांठें बन जाती हैं, कुछ पॉलिप बन जाते हैं, या फिर कोई ट्यूमर्स यदि बन जाते हैं, तो उस वजह से भी नाक जो है एक तरफ से टेढ़ी हो सकती है। और एक कारण इसमें होता है दोस्तों अनुवांशिकता। अगर ये नाक की हड्डी टेढ़ी है तो इसके क्या-क्या लक्षण अपने को देखने को मिलेंगे, क्या-क्या सिम्टम्स मरीजों में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यदि नाक की जो सेंटर वाली बोन है यदि थोड़ी बहुत टेढ़ी होती है, थोड़ी बहुत टिल्ट होती है, तो इससे कुछ प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होती है। बट अगर ये ज़्यादा हो तो इससे प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले हड्डी टेढ़ी होने की वजह से नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन यानी कि क्या हो सकता है, आपको नाक बंद हो सकती है। तो इसकी वजह से आपका नाक पे ध्यान जाएगा। नॉर्मल इंसान का अपनी नाक पे, अपनी ब्रीथिंग पे, अपनी सांस पे ध्यान नहीं जाता है जनरली। बट इस केस में क्या होगा, ऐसा लगेगा कि नाक में कुछ ब्लॉकेज है, कुछ दवा डाल लें, कुछ स्टीम ले लें, जिससे कि ये नाक जो है नेज़ल पासेस आपके खुल जाएं, ऐसे सिम्टम्स आएंगे। दूसरा है कि राइट साइड यदि आप करवट लेंगे तो लगेगा कि राइट साइड वाली नाक जो है आपकी बंद हो रही है। लेफ्ट साइड आप करवट लेते हैं तो आपको लगेगा लेफ्ट साइड वाली नोज ब्लॉक हो रही है। तीसरा लक्षण है कि नाक बंद रहेगी, खर्राटे आएंगे, आप मुंह से सांस लेना पड़ेगा आपको, बार बार जो है आपका गला सूखेगा, ये एक लक्षण हो सकता है। चौथा लक्षण है कि सर्दी जुकाम होगा, वायरल इन्फेक्शन होगा, जो कि आम आदमी में, आम लोगों में पाँच छः दिन में जो इन्फेक्शन ठीक हो जाता है, लेकिन यदि हड्डी टेढ़ी होगी तो ये इन्फेक्शन लंबा चलेगा और ये प्रॉब्लम वक्त के साथ और भी बढ़ती जाएगी, गंभीर होती जाएगी। इसके अलावा दोस्तों एक और समस्या जो हो सकती है DNS की वजह से, वह होता है पोस्ट नेज़ल ड्रिप।
इसमें क्या होता है कि हमारी जो साइनसेस होती हैं इनमें बलगम बनने वाली जो बनाने वाली जो ग्लैंड्स होती हैं ये बढ़ जाती हैं और ये आवश्यकता से अधिक म्यूकस बनाना शुरू कर देती हैं। ज़्यादा बलगम जब बनना शुरू हो जाता है तो ये जो एक्स्ट्रा बलगम है ये आपके गले में गिरना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको भी पोस्ट नेज़ल डिस्चार्ज की दिक्कत है तो इस पर मेरा एक सेपरेट वीडियो चैनल पर अपलोडेड है, आप उसको ज़रूर देख सकते हैं। तो कभी-कभी ये बलगम क्या होता है कि नाक के पीछे वाले हिस्से में आपको फील होता है, तब हमें जो है इस तरह से जो है करना पड़ता है, नाक साफ़ करना पड़ता है। तो ऐसा लगेगा कि नाक के पीछे कुछ चिपक गया है, कुछ बलगम चिपक गया है, और कई बार यही बलगम गले में आपको महसूस हो सकता है, तब हमें गले को साफ़ करना पड़ता है। इस तरह से आपको गले को क्लियर करना पड़ता है। दोस्तों, और भी ज़्यादा बलगम होगा तो आपको थूकना पड़ेगा, इस तरह से आपको उसको निकालना पड़ सकता है। एक होता है कि जब बलगम बहुत ज़्यादा बन रहा है और जब आपके नीचे और ज़्यादा चला गया तो वो सांस के आपका जो रास्ता है, आपका जो वोकल कार्ड है जहाँ से आपकी आवाज़ आती है, बोलते हैं जब आप हैं, इस पे जाके वो जमा होना शुरू हो जाता है, इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। तब हमें हर बार बोलने से पहले थोड़ा सा गला साफ़ करना पड़ेगा। इस तरह का जो है आपको समस्या हो सकती है। साथ में खांसी की समस्या हो सकती है कि कई बार लोगों को ठसके आते हैं, ड्राई कफ होता है, <coughs> इस तरह की समस्या हो सकती है। एक और समस्या जो DNS की वजह से हो सकती है वो है कि आपके सर में भारीपन हो सकता है। आमतौर पर बहुत ज़्यादा तेज़ वाला हेडेक इसमें नहीं होता है, लेकिन हाँ, सर का भारीपन, हल्का दबाव, हैवीनेस आपको फील हो सकती है। साथ ही साथ कान में ब्लॉकेज, कान में भारीपन की समस्या हो सकती है, क्योंकि कान का जो प्रेशर है वो चेंज हो जाता है। जब कान का प्रेशर चेंज हो जाता है तो उस वजह से हमें कान में भारीपन, कान में कम सुनाई देना, इस तरह की दिक्कतें आपको आ सकती हैं दोस्तों। क्योंकि जो नाक है और जो ये कान है आपके, ये यूस्टेकियन ट्यूब के रास्ते जुड़े हुए होते हैं। तो सर, नाक की हड्डी यदि टेढ़ी हो गई है तो वो कान को भी एक ब्लॉकिंग वाली फीलिंग करा सकती है। कई लोगों में कान के पर्दे की जो समस्या होती है ये बढ़ सकती है। DNS यदि जिनको रहता है उन्हें पता ही नहीं होता है, उनको ये समस्या बढ़ सकती है। पांचवी प्रॉब्लम है कि नाक के अंदर बहुत ज़्यादा जो है बलगम के साथ साथ कभी-कभी जो है थोड़ा सा खून भी जो है देखने को मिल सकता है। और लास्ट है आपका दोस्तों कि स्मेल में कमी हो सकती है, आपको सूंघने की क्षमता आपकी इसमें कमी आ सकती है। ये सब DNS की वजह से हो सकते हैं। तो ये जो छः प्रॉब्लम मैंने आपको बताई है, आमतौर पे यही सब समस्याएँ पेशेंट में देखी जाती हैं, इनके अलावा कोई समस्या नहीं होती है। इनमें से भी जो पहले की जो दो समस्याएँ मैंने बताई है, नाक का बंद हो जाना और ज़्यादा म्यूकस का बनना, ये दो चीज़ें दोस्तों पेशेंट बहुत ज़्यादा फील करता है।
तो DNS का हम डायग्नोसिस कैसे करते हैं, कैसे कंफर्म करते हैं कि आपको DNS है कि नहीं? सबसे पहले जब आप जाएंगे आपके डॉक्टर आपको एग्जामिनेशन करेंगे, नाक की ना दूरबीन के द्वारा आपकी जांच कर सकते हैं। पहले फिजिकल एग्जामिनेशन कर सकते हैं कि कहीं कोई उसमें टिल्ट तो नहीं है, दूरबीन के द्वारा जांच कर सकते हैं। इसको बोलते हैं हम दोस्तों डायग्नोस्टिक नेज़ल एंडोस्कोपी। और कई बार इसके लिए सीटी स्कैन भी कराने की ज़रूरत पड़ सकती है। अब सवाल आता है कि क्या मुझे इसके लिए ऑपरेशन कराना पड़ेगा? तो देखिए, ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं होती है। जब हड्डी मामूली टेढ़ी होती है इसके लिए जनरली कोई ऑपरेशन ना कराने की आवश्यकता होती है और ना ही किया जाता है। लेकिन अगर सिम्टम्स काफ़ी ज़्यादा हैं, प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, बार-बार आपको हो रही है, आपको बार-बार दवाइयों की ज़रूरत पड़ रही है, आप पर कोई दवाई काम नहीं कर रही है, तो ऑपरेशन ही इसका एक इलाज बनता है। क्योंकि दोस्तों ये एक स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है जो कि दवाइयों से, क्योंकि हड्डियां जो है सीधी नहीं की जा सकती हैं, दवाइयों से हड्डियों को सीधा नहीं किया जा सकता है। तो अगर ये हड्डी काफ़ी ज़्यादा टेढ़ी है, बहुत ज़्यादा टेढ़ी है, तो उसको आप दवाई से ठीक नहीं कर सकते, उसमें ऑपरेशन की ज़रूरत आपको पड़ती है। अब हम जानते हैं कि आखिर होम्योपैथी जो है वो DNS में कैसे हेल्प कर सकती है, कहाँ पर आपको सर्जरी करानी चाहिए, कहाँ पर आपको होम्योपैथी दवाई लेनी चाहिए। तो दोस्तों बहुत सारे केसेस में हम देखते भी हैं कि पेशेंट जो है सर्जरी कराते हैं, कुछ दिन, कुछ महीने, कुछ साल वो ठीक रहते हैं, बेहतर रहते हैं, फिर उनको जो है समस्या आने लगती है। हमारे पास जनरली जो पेशेंट आते हैं वो ऑलरेडी ऑपरेट करा चुके होते हैं, फिर बोलते हैं कि सर हमें DNS की समस्या थी, ऑपरेट कराया, अब फिर से वही समस्या आ रही है, आप ट्रीटमेंट कीजिए। तो उनकी जो समस्या है नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन की, नाक बंद होने की, वो बार-बार आती रहती है। उनके जितने भी लक्षण हैं वो सब वापस आना शुरू हो जाते हैं आफ्टर सर्जरी, एक साल बाद, दो साल बाद। तो आखिर ये क्यों होता है? सर्जरी भी इसमें हेल्प नहीं कर पा रही है। देखिए, इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है कि जहाँ पे सर्जरी की रिक्वायरमेंट ही नहीं थी वहाँ पे इनने ऑपरेशन करा लिया। उन केसेस में मैं यही, मैं आपको यह नहीं कह रहा हूँ कि सर्जरी कहीं भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, लेकिन जहाँ पर DNS यानी कि नाक की हड्डी बहुत ज़्यादा टेढ़ी नहीं है वहाँ पे ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है, और बहुत ज़्यादा टेढ़ी हो गई है, दवाइयाँ काम नहीं कर रही हैं, तब आप ऑपरेशन कराना चाहिए। यदि आपको सीवियर फॉर्म में डेविएशन हो गया है तो वहाँ पर सर्जरी इज़ द मस्ट दोस्तों। लेकिन बहुत सारे केसेस हम देखते हैं जो सर्जरी भी करा लेते हैं, उसके बावजूद उनको रिलीफ नहीं मिलता। तो उसका जो कारण होता है दोस्तों वो ये होता है कि आपको सर्जरी की ज़रूरत ही नहीं थी, उसके बाद आपने ऑपरेशन करा लिया। पेशेंट बोलता है कि फिर नाक क्यों बंद हो रही है?
एक्सरे में हम देख रहे हैं तो हड्डी हमारी टेढ़ी आ रही है, नाक भी बंद हो रहा है और सर्जरी भी इसमें हेल्प नहीं कर रही है, तब क्या करें? तो आपको अपनी, आपने अपनी हड्डी को सीधा कर दिया, उसके बाद भी ये दिक्कत आ रही है, तो उसकी जो पीछे जो कारण होता है वो होता है कि नाक की हड्डी टेढ़ी ज़रूर है लेकिन एक्सरे में आ रही है, लेकिन इतनी टेढ़ी नहीं है कि वो आपकी नाक के एयर पासेस को बंद कर पाए। तो जो नाक को बंद कर रहा होता है वो एक एडिशनल फैक्टर होता है, वो होता है एलर्जी और इन्फेक्शन। तो ये जो एलर्जी और इन्फेक्शन है ये दो कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स बनते हैं। तो पहले दो कि यदि आपकी हल्की सी नाक टेढ़ी है और उसके ऊपर कोई इन्फेक्शन है, कोई एलर्जी हो रही है जिसके कारण आपका जो नाक का पासेज है वो कम्प्लीटली ब्लॉक हो रहा है, तो ये दो डिफरेंट कंडीशन होती हैं। तो पहले दो कि यदि आपको DNS काफ़ी सीवियर है, हड्डी काफ़ी टेढ़ी हो गई है, एयर पासेज को ब्लॉक कर रही है, तब तो वो ऑपरेशन ठीक है। लेकिन यदि हड्डी इतनी टेढ़ी नहीं हुई है, जहाँ पे थोड़ी सी भी हड्डी टेढ़ी हुई है लेकिन उसका जो मेन कारण है वो एलर्जी है, इन्फेक्शन है, पॉलिप है, जो आपकी नाक को बंद कर रहे हैं, जो आपको DNS पैदा कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको सर्जरी कराने से कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। दोस्तों दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि होम्योपैथी मेडिसिन DNS के केस में कैसे हेल्पफुल रह सकती है। इसमें हम कई सारी मेडिसिन जो है यूज़ करते हैं, जैसे कि SILICEA है, अमोनियम कार्ब है, लेमना माइनर है, काली बाइक्रोम है, नेट्रम्यूर है, ओरम ट्राइफाइलम है। तो ये जितनी भी सारी मेडिसिन है दोस्तों, ये depending upon the symptoms and causation of the blockage, उसके आधार पे दी जाती है। बहुत सारे केसेस में DNS में जहाँ पे एलर्जी और इन्फेक्शन है, पॉलिप है, वहाँ पे ये सब दवाइयाँ जो अभी आप मैंने आपको बताई हैं ये बहुत इफ़ेक्टिव रहती हैं। दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है turbinate hypertrophy, post nasal drip, nasal polyp, allergic rhinitis, blocking of nose. तो ये सब वीडियो, ये सब टॉपिक्स मैंने कवर किए हैं। इसकी मैं लिस्ट आपको दे दूंगा, वीडियो की प्लेलिस्ट में आपको दे दूंगा, इस पर आप चेक कर सकते हैं। आपको जो भी समस्या हो, जिस भी मेडिसिन से आपके सिम्टम्स मैच करते हो वो मेडिसिन आप ले सकते हैं। दोस्तों आप हमसे डायरेक्ट परामर्श भी ले सकते हैं, जो दिए गए नंबर्स हैं इन पे आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। दोस्तों एक चीज़ मैं बिल्कुल क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जहाँ पर भी आपको सीवियर DNS है वहाँ पर सर्जरी रिक्वायर्ड होती है, और जहाँ पर ज़्यादा सीवियर नहीं है वहाँ पर आप होम्योपैथिक मेडिसिन से बहुत ज़्यादा रिलीफ पा सकते हैं। मेरी जानकारी में ऐसी कोई भी पैथी में कोई भी ऐसी दवाई नहीं है जो कि नाक की जो हड्डी है उसको सीधा कर पाए। तो दोस्तों यह थी चर्चा DNS के बारे में। अगर आपको कोई क्वेरी हो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।